लगातार हो रहा है इस ऑलराउंडर खिलाड़ी से सौतेला व्यवहार, जिसके चलते मिल रही है इस सीजन में हार। जिसने टीम को हर अहम मौके पर मैच जिताया, दिल्ली कैपिटल्स कर रही है उसका टीम से सफाया। गेंद और बल्ले से इस खिलाड़ी ने आईपीएल में मचा रखा है धमाल, टीम मैनेजमेंट फिर क्यों खड़े कर रहा है सवाल। जिस खिलाड़ी को फैंस मानते हैं दिल्ली का दिल, टीम मैनेजमेंट और कैप्टन ने खड़ी कर दी मुश्किल। Indian Primier League 2023 का लगभग आधा सीजन खत्म हो गया है। कई टीमों का बोलबाला इस साल चल रहा है तो कई अपनी खराब परफॉर्मेंस की वजह से पॉइंट टेबल के नीचे काबिज हैं। कुछ खिलाड़ी भी अपनी परफॉर्मेंस की वजह से इस साल टीम इंडिया के लिए अपना दावा ठोक रहे हैं, साथ ही अपनी टीम की जीत में अहम योगदान भी दे रहे हैं। इन सबके बीच एक ऐसा ऑलराउंडर खिलाड़ी भी है जो लगातार अच्छी परफॉर्मेंस देने के बावजूद भी टीम मैनेजमेंट और कैप्टन की नज़रों में खटक रहा है। हम बात कर रहे हैं आईपीएल में दिल्ली के उस खिलाड़ी की जिसने टीम को हर अहम मौके पर अपनी परफॉर्मेंस की बदौलत आगे किया है। अब वही टीम मैनेजमेंट उसके साथ सौतेला व्यवहार कर रहा है। इस साल पॉइंट टेबल में सबसे नीचे होने का कारण भी यही है कि दिल्ली टीम के द्वारा उस खिलाड़ी को उसके सही स्थान पर ना खिलाया जाना, जबकि दिल्ली के कप्तान David Warner ने जब भी उसे गेंद सौंपी उसने विकेट निकाल दिया। जब भी मुश्किल समय में बल्लेबाजी के लिए भेजा गया उसने टीम की नैया पार लगाई। अब आधे आईपीएल होने के बाद भी टीम मैनेजमेंट उसकी इंपॉर्टेंस अभी तक नहीं जान पाया है। आज हम आपको अपनी रिपोर्ट में उस खिलाड़ी को लेकर एक बड़ा खुलासा करेंगे, आइए जानते हैं। आईपीएल के इस सीजन में दिल्ली डेयर डेविल्स ने आठ मैचों में केवल दो ही मैचों में जीत दर्ज की और ये दोनों ही जीत ऑलराउंडर बल्लेबाज ने अकेले दम पर दिलाई। पहले बॉलिंग करते हुए विपक्षी टीम को रोका, उसके बाद सातवें नंबर पर आकर टीम को जीत का स्वाद चखा दिया। हम बात कर रहे हैं बाएं हाथ के स्पिनर और बल्लेबाज Axar Patel की। टीम का इस साल का सीजन सबसे बेहतरीन रहा। दिल्ली को जो दो जीत नसीब हुई उसमें उनकी बल्लेबाजी की धार ने और गेंदबाजी के पैने पर ने विरोधियों को नाको चने चबवा दिए। दिल्ली को हैदराबाद के खिलाफ मिली जीत में बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से अक्षय ने विपक्षी टीम को मुश्किल में डाल दिया और टीम को जीत दिला दी। अपनी इस दमदार परफॉर्मेंस की वजह से वो मैन ऑफ द मैच भी चुने गए। तो वहीं कोलकाता के खिलाफ मिली दूसरी जीत में उन्होंने कसी गेंदबाजी करते हुए तीन ओवर में केवल तेरह रन देकर दो विकेट चटकाए। इस सब के बावजूद भी टीम मैनेजमेंट उनको बैटिंग ऑर्डर में सबसे नीचे भेजता है, जबकि दिल्ली का मिडिल ऑर्डर इस समय जूझ रहा है। अक्षय ने आकर कई बार उम्दा पारी खेली है। कल हुए मैच में भी Axar Patel को सातवें नंबर पर भेजना दिल्ली पर भारी पड़ गया। अक्षय ने तो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की, मगर दूसरे छोर पर किसी का साथ ना मिला तो टीम मैच हार गई। अब आगे आने वाले मैचों में दिल्ली को अगर पॉइंट टेबल में छलांग लगानी है और सेमीफाइनल में जगह बनानी है तो Axar Patel को सही ऑर्डर पर भेजना जरूरी होगा।